हाँ जी, तो चैप्टर नंबर फाइव का पार्ट नंबर टू स्टार्ट करते हैं। उसके पहले मैं रोल कॉल लेता हूँ कि आप सब लोगों ने मॉनेटरी पॉलिसी वाला वीडियो देखा, येस और नो? ठीक है, आपके आपको मज़ा आया पक्का? चलो ठीक है, बिफोर we start अपन पहले ना नोट्स को फटाफट कवर कर लेते हैं एक बार, एंड फिर अपन आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो मैं थोड़ा फटफट शॉर्ट में लेता हूँ, ठीक है, ज़्यादा यहाँ टाइम नहीं दूंगा ये, क्योंकि आपको तो थरली इसको पढ़ना ही है। ठीक है, तो बेसिक प्रिंसिपल क्या होता है? Price and production of goods and services depend on consumer demand. Okay, यहाँ पर free market economy, free market theory की बात करी गई है। ठीक है, जो मैक्रो इकोनॉमिक होते हैं वो ओवरऑल इकोनॉमी के ऊपर डिपेंड करता है, जैसे कंज्यूमर, प्रोडक्ट, बिजनेस, गवर्नमेंट। ठीक है, इसके फैक्टर्स इंक्लूड होते हैं unemployment rate, GDP, inflation, saving, investment rates etcetera, and it gets affected by public policy. तो गवर्नमेंट अगर कुछ चेंज करती है तो उसमें चेंज हो जाता है। दो मेजर बॉडीज हैं जो मैक्रो इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस डालती हैं, एक गवर्नमेंट है और एक सेंट्रल बैंक है, आरबीआई। जब गवर्नमेंट कोई डिसीजन लेती है तो उसको फिस्कल पॉलिसी डिसीजन बोला जाता है, जब सेंट्रल बैंक कोई डिसीजन लेती है तो उसको मॉनेटरी पॉलिसी डिसीजन बोला जाता है। ठीक है, मैक्रो इकोनॉमिक्स से अपने को क्या मिलता है? Help in understanding the source of income and savings and investment in an economy, कि सरकार की इनकम कहाँ से आ रही है, सरकार पैसा कहाँ खर्च कर रही है, ठीक है, कहाँ पर खर्च हो रही है, क्या इंपोर्ट एक्सपोर्ट है, कितना डोमेस्टिक प्रोडक्शन है, क्या डॉलर का रेट चल रहा है, क्या आईएनआर का रेट चल रहा है, ये सब चीज़ें आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स से समझ में आती है। ठीक है, वो गवर्नमेंट को हेल्प करती है, सेंट्रल बैंक्स को हेल्प करती है ताकि वो आगे की पॉलिसीज को बना पाए। समझ रहे हो आप? चलो नाउ अपन फिर आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, क्या क्या वेरिएबल्स होते हैं। तो उसमें सबसे पहला वेरिएबल अपन ने देखा national income variable. National income variable में अपन ने दो पार्ट्स देखे, gross domestic product, gross national product. Gross domestic product में वर्ड डोमेस्टिक इंक्लूड है, तो यहाँ पर ज्योग्राफी मैटर करती है, नेशनैलिटी मैटर नहीं करती। तो कोई फिरंग है वो इंडिया में आके अगर उसने गुड्स एंड सर्विसेज ऑफर करी हैं तो वो जीडीपी का पार्ट बनेगी, बट क्या वो जीएनपी का पार्ट बनेगी? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर नेशनैलिटी मैटर करती है, यहाँ पर ज्योग्राफी मैटर नहीं करती। तो कोई फिरंग है, भले वो इंडिया में दिल्ली में बैठ के गुड्स एंड सर्विसेज दे रहा है, he will be part of GDP but not part of GNP. एक एनआरआई है जो यूएस में बैठा हुआ है, ठीक है, और वो वहां पर कमाई कर रहा है, तो he will be part, he will be part of GNP but not GDP, क्योंकि वो डोमेस्टिक नहीं है, ही is sitting outside. ठीक है, इनको मेजर करने के तीन तरीके NISM ने बताए, product method, income method, expenditure method. Product method के अंदर क्या होता है? Combined value of physical goods and services of different sectors, जैसे कि एग्रीकल्चर इंडस्ट्री और कुछ स्पेसिफाइड इंडस्ट्रीज हैं, इनमें क्या कंबाइंड वैल्यू हुई है फिजिकल गुड्स एंड सर्विसेज की, उसको देखा जाता है, कुछ सेक्टर्स को देखा जाता है। इनकम मेथड में एम्प्लॉइज, प्रोफेशनल्स, एंटरप्रेन्योर्स और इन्वेस्टर्स की इनकम को देखा जाता है कि इन्होंने कितना पैसा कमाया एक स्पेसिफिक टाइम में।
ठीक है। और एक्सपेंडिचर मेथड में क्या होता है? एक्सपेंडिचर मेथड में इंडिविजुअल, कॉर्पोरेट और गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर देखा जाता है, ठीक है। अगर आपको और शॉर्ट में समझना है तो कितना कमाया फ्रॉम सेक्टर और बिजनेस, कितना कमाया फ्रॉम इंडिविजुअल्स और कितना खर्च किया, बेसिक अगर समझना है तो, ठीक है, ये चीज था। अपन और आगे बढ़ते हैं तो अपन देखते हैं कि जो गवर्नमेंट होती है वो एक इकोनॉमिक वेलफेयर होती है, ठीक है। जैसे जैसे आपका ऑपरेटिंग इनकम बढ़ती जाएगी आपकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ती जाएगी, ठीक है। जो सेविंग होगी वो कभी भी इन्वेस्टमेंट की इक्विवेलेंट नहीं होगी। सेविंग में जब प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव वैल्यूज पे आप सेविंग को लेके आओगे, जब उसमें प्रोडक्टिविटी लेके आओगे तभी वो इन्वेस्टमेंट के रूप में आती है। जो सेविंग्स होती है वो तीन तरह की होगी, पर्सनल, कॉर्पोरेट और पब्लिक, ठीक है। ये अपन ने पढ़ा था। अपन ने ये पढ़ा था कि जो इन्फ्लेशन होता है वो ये होता है कि इंक्रीज इन प्राइस हो रहा है और डिक्रीज इन परचेजिंग पावर हो रहा है। दो तरीके होते हैं मेजर करने के, होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। क्यों होता है इन्फ्लेशन, उसके भी दो कारण बताएं। एक होता है डिमांड पुल इन्फ्लेशन, कि किसी चीज़ की डिमांड इतनी बढ़ गई उसकी सप्लाई या तो रिमेन कांस्टेंट रही या डिक्रीज हो गई, उस कारण से उसका इन्फ्लेशन बढ़ गया, प्राइस बढ़ गया, अवेलेबिलिटी नहीं है ना मार्केट में। या फिर कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन का मतलब ये कि जो प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ी है उसको बनाने का जेन्युइन खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ गया, ठीक है। ये अपन ने इंटरेस्ट और इन्फ्लेशन के ऊपर अभी तक तो आप पारंगत हो चुके हो अगर आपने मॉनेटरी पॉलिसी वाला वीडियो देखा है तो, अगर नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखो, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट, जिस देश का अनएम्प्लॉयमेंट रेट हाई है वो कंट्री में इकोनॉमिक स्लो डाउन चल रहा है, बहुत सिंपल सा अपन ने यहाँ समझा था, ठीक है। फिर अपन ने एफडीआई और एफपीआई के अंदर अंतर समझा था। ये लोग व्यापारी हैं जो इंडिया में व्यापार करने आए, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से आए, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करने आए, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से आए। ये आएंगे तो साथ में कैपिटल लेके आएंगे, जॉब क्रिएट करेंगे और नई टेक्नोलॉजी, स्किल्स और नए प्रोडक्ट्स आएंगे, ठीक है। जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर है, तुम्हारे तो नाम में ही पोर्टफोलियो है, अरे तुम्हारे तो नाम में ही पोर्टफोलियो, तुम तो आए ही छोटे टाइम के लिए हो और तुम्हारा इंटेंशन कोई पार्टिसिपेट करना नहीं है, तुम तो पैसा बनाने के लिए आके चला जाओगे, इसलिए तुमको हॉट मनी बोला गया है, क्योंकि तुम कभी भी तुम्हारा पैसा निकाल के निकल जाओगे, ठीक है। फिस्कल पॉलिसीज, फिस्कल पॉलिसीज बहुत सिंपल है। गवर्नमेंट जो है वो अपने रेवेन्यूज और एक्सपेंसेस को प्लान करती है, उसके हिसाब से सरकार चलती है, बजट जो आता है, ठीक है। तो जो फिस्कल डेफिसिट होता है, जब एक्सपेंडिचर ज़्यादा होता है और रेवेन्यू कम होता है किसी कंट्री का, उसको फिस्कल डेफिसिट बोला जाता है, ठीक है। एक हाई फिस्कल रेट और high borrowing result in a high result in high interest rate which is very dangerous, okay. जो करंट अकाउंट बैलेंस है उसका क्या मतलब है, जो आपकी पासबुक का बैलेंस है कितना आया और कितना गया, जो बचा हुआ है वो आपके अकाउंट में। अकाउंट सरप्लस मतलब रिसीट ज़्यादा पेमेंट कम, अकाउंट डेफिसिट मतलब पेमेंट, अ, कम रिसीट ज़्यादा, ठीक है, सिंपल सा लॉजिक है।
ठीक है, चलिए, गवर्नमेंट किन किन जरियों से पैसा कमाती है वो सब अपन ने यहाँ देखा था। न्यूट्रल पॉलिसी रहेगी तो क्या होगा, एक्सपेंशनरी पॉलिसी रहेगी तो क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी रहेगी कि तो क्या होगा, ये हमने बेसिक समझा था अभी तक का। ठीक है, अभी तक का बेसिक समझा था। और इसके बाद I am pretty sure कि आप लोगों ने मॉनेटरी पॉलिसी वाला भी सेशन देखा होगा और उसमें आपने ये सब चीज़ें सारी की सारी कवर करी होंगी। ठीक है, अब अपन आगे बढ़ते हैं। जब मैं आगे बढ़ता हूँ तो मेरा अगला टॉपिक आता है इंटरनेशनल ट्रेड। देखना यार, एक कंट्री जो है ना, और इसमें मैं ग्लोबलाइजेशन भी कवर कर लूँगा, ठीक है, तो ग्लोबलाइजेशन अलग से कवर नहीं करेंगे, आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। एक कंट्री जो है ना, आज के टाइम पर globalisation is very important. Globalisation मतलब क्या है पता है? Manufacturing somewhere else, buying from somewhere else, manufacturing from somewhere else and selling somewhere else. ये लिबर्टी मुझे मिल रही है कि मैं चाइना से मटेरियल बनाऊं, उसको चाइना से मटेरियल खरीदूं, उसको इंडिया में बनाऊं और यूएस में बेच दूं। That is that is happening because of globalisation. तो जब ग्लोबलाइजेशन बढ़ता है ना तो इंटरनेशनल ट्रेड्स भी बढ़ेंगे। इंटरनेशनल ट्रेड्स बढ़ेंगे मतलब सर क्या है कि एक कंट्री दूसरे कंट्री के साथ ट्रेड करेगी, that is called as international trade. जब भी इंडिया किसी भी और दूसरी कंट्री के साथ ट्रेड करेगी तो उसको इंटरनेशनल ट्रेड बोल दिया जाएगा। ठीक है, तो जब इन दोनों कंट्रीज का आपस में ट्रेड होता है, ठीक है, तो वो ट्रेड है ना दो तरीकों से हो सकता है। या तो हमने तुम्हारे यहाँ सामान भेजा और तुमने उसका पैसा दिया, या तुमने हमारे यहाँ सामान भेजा और तुम हमने उसका पैसा दिया। इसको बोला जाता है करंट अकाउंट। करंट अकाउंट मतलब यहाँ पर कोई लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ, पैसा दिया, सामान खरीदा, काम खत्म। ठीक है, एक होता है capital account trade. Capital account trade का मतलब क्या है? अमेरिकी अमेरिका आया, अमेरिका ने अपने यहाँ पर इंडिया में कंपनी स्थापित कर दी, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करा, एफडीआई। ठीक है, फिर एफपीआई, एक अमेरिका फंड आया, अमेरिकी फंड आया, उसने इंडिया की किसी कंपनी के अंदर शेयर खरीद लिया। ठीक है, ये होता है कैपिटल अकाउंट इन्वेस्टमेंट। यहाँ पूंजी आई है, हम कोई सामान नहीं दे रहे हैं उसको, उसके अगेंस्ट में व्यापार नहीं हो रहा है, समझ रहे हो। इन दोनों का जो हिसाब किताब होता है ना, उसको बोला जाता है balance of payment, transaction of a country with rest of the world, R O O W बोला है। ये आपका अकाउंट है और ये दो तरीके का होता है, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट, कैपिटल अकाउंट मतलब एफडीआई और एफपीआई, not FII, FPI, वो एक ही बात है। ठीक है, इन दोनों को मिलके ही बैलेंस ऑफ पेमेंट बनता है, ये बात ध्यान रखिएगा, ये टेस्टेबल है, पूछा जाता है।
क्या समझ में आ रहा है आपको बहुत अच्छे तरीके से, सब लोगों को एकदम क्लैरिटी है? चलिए, जब इंपोर्ट ज़्यादा है, जब आप सामान ज़्यादा मंगवा रहे हो और एक्सपोर्ट कम कर रहे हो, तब आपका करंट अकाउंट का डेफिसिट है। जब आपका इंपोर्ट कम है और एक्सपोर्ट ज़्यादा है, तब आप करंट अकाउंट सरप्लस में हो। मतलब यह है कि एग्जाम्पल लो इंडिया का, आपके हिसाब से क्या होता है इंडिया में? इंडिया ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है? हम लोग ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं। हम क्यों ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं बताएं? हम क्या चीज़ें इंपोर्ट करते हैं? हम पावर इंपोर्ट करते हैं, ऑयल इंपोर्ट करते हैं, एनर्जी इंपोर्ट करते हैं। हम पाम ऑयल इंपोर्ट करते हैं इंडोनेशिया से। हम एक्सपोर्ट क्या करते हैं? हम राइस एक्सपोर्ट करते हैं, हम मसाले एक्सपोर्ट करते हैं। समझ रहे हो आप? तो India is a import oriented country. तो क्या हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट में रहेगा? बिल्कुल हमारा current account deficit. China, China क्या करता है? चाइना क्या एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी है क्या? Absolutely yes. यूएस क्या एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी है? Absolutely yes. US technology services export करता है पूरे वर्ल्ड को। समझ में आ रहा है आपको? इतना ही समझना था यहाँ पर। ग्लोबलाइजेशन ने समझा कि कहीं से भी खरीदो कहीं भी बेचो। क्या बेनिफिट्स हैं इसके, पॉजिटिव्स क्या है? ज़्यादा बेटर रिसोर्स एक्सचेंज होगा, आपको पता है कौन सी चीज़ किस देश में सस्ती मिल रही है वहाँ से खरीदोगे, जिस देश में महंगी बिक रही है वहाँ बेच दोगे, ठीक है। अपॉर्चुनिटी टू ग्रो, ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। नेगेटिव्स क्या है? ग्लोबलाइजेशन के कारण जो वेल्थ है ना, वो वेल्थ का फ्लो एक देश से दूसरे देश में होगा, तो अट्रैक्ट, मैग्नेट जैसा अट्रैक्ट करेगा, इनइक्वालिटी बढ़ेगी, कंपटीशन इंक्रीज होगा लोकल प्लेयर्स के लिए जब बाहर के प्लेयर्स आ जाएंगे तो, ठीक है। और अगर आप ग्लोबलाइजेशन में किसी एक कंट्री पे डिपेंडेंट हो गए तो आपकी डिपेंडेंसी वाला फैक्टर एक है जो बाद में आपको ट्रबल दे सकता है over a period of time, ठीक है। तो ये बेसिक ग्लोबलाइजेशन के डिसएडवांटेजेस हैं, ठीक है। अब ये समझना है कि यार इकोनॉमी एनालिसिस करने की जरूरत क्या पड़ रही है। देखो यार, इकोनॉमी एनालिसिस का जो फोकस होता है ना, वो एक एक्सटर्नल एनवायरनमेंट पे होता है कि जो मेरा बिजनेस है ना, उसका जो एक एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है जिसमें मेरा बिजनेस ऑपरेट करता है, वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में इकोनॉमी किस डायरेक्शन में जा रही है, क्या वो मेरे बिजनेस के फेवर में है या वो मेरे बिजनेस के अगेंस्ट में है, ये मुझे पता चलता है इकोनॉमिक एनालिसिस से, ठीक है। That is the only reason why everyone should do economy analysis whenever they are performing equity research analysis. हम लोग हमारे इक्विटी रिसर्च cohort में भी इकोनॉमिक एनालिसिस पर बहुत जोर देते हैं। डेफिनेटली वहाँ पर इंट्रोडक्शन नहीं होता है, वहाँ पर हम एक्चुअली में चीज़ों को करते हैं, बट फिर भी मैं आपको जो बता रहा हूँ वो भी आप अगर समझोगे तो बेसिक के लिए बहुत अच्छा है। आपको एटलीस्ट समझ में तो आए कि होता क्या है यार, ठीक है। और डेफिनेटली अगर आप इक्विटी रिसर्च कोहॉर्ट ज्वाइन करना चाहते हो, कंसीडर कर सकते हो आप, लिंक कमेंट में मेरे दोस्त। सर आप एडवर्टाइजमेंट डाल देते हो हर 10-15 मिनट में, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं डालता है, ठीक है। कोई अच्छी चीज़ है, एक अच्छा प्रोडक्ट है, उसके बारे में आपको अवेयर कर रहे हैं, ज्वाइन करना है नहीं करना है that is totally up to you. कोई गर्दन चाकू गले पे रख के तो किसी को बोलना नहीं, ये सब तो फ्री दे ही रहा हूँ मैं, तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्रेंड्स, हमने याद है आपको टेक्निकल एनालिसिस वाले चैप्टर में समझा था कि ट्रेंड अप ट्रेंड होता है, डाउन ट्रेंड होता है। ये मैं ये वाले ट्रेंड की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं इकोनॉमी के ट्रेंड की बात कर रहा हूँ कि एक इकोनॉमी का जो ट्रेंड है वो तीन तरीके का हो सकता है। सेक्युलर ट्रेंड मतलब लॉन्ग टर्म ट्रेंड, ये स्ट्रक्चरल चेंज है, कुछ ना कुछ ऐसा घट गया कि अब चीज़ें पहले जैसी नहीं रहेंगी कभी भी, अब चीज़ें बदल चुकी हैं, ठीक है, वो ट्रेंड है। सेकेंड ट्रेंड होता है जो साइक्लिकल ट्रेंड है, वो टेम्पररी होता है नेचर में, ठीक है, अभी कुछ समय के लिए वो ट्रेंड आया है फिर ये चला जाएगा। फिर एक ट्रेंड होता है सीजनल ट्रेंड, हर गर्मी में आएगा, हर बरसात में आएगा, हर विंटर में आएगा, प्रिडिक्टेबल है, पता है अपने को कि हर, हर मौसम में ये ऐसे ही बिहेव करता है, हर समर में आते आते ऐसा बिहेव हो जाता है, ठीक है, उसको बोला जाता है सीजनल ट्रेंड, वो सीजनल ट्रेंड है, ठीक है। चलिए, ये जो सेक्युलर ट्रेंड है ना, इसके बारे में अपन आगे कवर करेंगे, बहुत डेप्थ में कवर करेंगे, डोंट वरी। तो जैसे अभी क्या होता है, सेक्युलर ट्रेंड मतलब लॉन्ग टर्म चेंज हुआ है विद इन इकोनॉमिक इम्पैक्ट। इसका कारण क्या हो सकता है? टेक, क्या टेक्नोलॉजी चेंज के कारण कोई लॉन्ग टर्म इंपैक्ट आता है क्या? देखो चैट जीपीटी, चैट जीपीटी के आते ही वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए, हालात बदल गए, सब बदल गया, ठीक है। कुछ कल्चर में चेंज हुआ है, डेमोग्राफी में चेंज हुआ है, ये सब चीज़ें अपन आगे डिस्कस करेंगे, डेप्थ में डिस्कस करूंगा, डोंट वरी, ठीक है। साइक्लिकल ट्रेंड क्या होता है? Cyclical trend temporary in nature है, वो रिवर्स कर जाएगा, ठीक है। और ये जो साइक्लिकल ट्रेंड है ना, इसको तीन अलग-अलग टुकड़ों में तोड़ा गया है। एक है इकोनॉमिक साइकिल, एक है कमोडिटी साइकिल और एक है इन्वेंट्री साइकिल। कि पूरी की पूरी इकोनॉमी भी एक साइक्लिकल ट्रेंड में चलती है कि कभी इकोनॉमी एक्सपैंड करेगी, फिर स्लो डाउन आएगा, फिर रिसेशन आएगा और फिर रिकवरी होगी, ठीक है। कमोडिटी के प्राइसेस भी अप डाउन होते हैं और इन्वेंट्री के प्राइसेस भी अप डाउन होते हैं। इन तीनों को अपन समझते हैं। सबसे पहले इकोनॉमिक साइकिल समझो। ये एक इकोनॉमी का जनरल साइकिल पैटर्न होता है। एक इकोनॉमी एक्सपैंड करती है, जब एक्सपैंड करती है इकोनॉमी तो यहाँ पर खुशहाली आती है। खुशहाली आती है मतलब इंटरेस्ट रेट कम होते हैं इस समय, मनी इजीली अवेलेबल होता है, लोग अपना धंधा शुरू करते हैं। जो आप देखते हो कि जब हर जगह बल्ले बल्ले चल रही है, ठीक है, सब जगहों पर पैसा बढ़ रहा है, मार्केट नए हाई बना रहा है, सब लोग खुश हैं, मतलब हर आदमी के हाथ पैसा है, वो एक्सपेंशन का दौर है, फिर क्या होता है, फिर इकोनॉमिक स्लो डाउन आता है, जैसे अभी चल रहे हैं। जब वो इकोनॉमिक स्लो डाउन आते हैं तब इंटरेस्ट रेट धीरे धीरे बढ़ना शुरू होते हैं, इन्फ्लेशन बढ़ना शुरू होता है, धीरे धीरे इन्फ्लेशन। मैं क्या बोल रहा हूँ, ये पूरे के पूरे एक स्लाइड पे एक एक घंटे का सेशन बन सकता है। ये कोई ऐसे वर्ड थोड़ा ना जिनकी टर्मिनोलॉजी समझा दी जाए। भाई आप समझो, अगर मैं इतना ज़्यादा डेप्थ में उतर गया तो डेढ़ सौ दो सौ घंटे का कोर्स हो जाएगा nism। पागल हो क्या, करोगे ही नहीं। इस बिना पढ़े पढ़ के आओगे तो पास हो जाओगे यार। तो इकोनॉमिक स्लो डाउन में क्या होगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, इंटरेस्ट रेट धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे। रिसेशन में क्या होगा पता है, चीज़ों के दाम इतने बढ़ चुके होंगे कि लोग खरीदना बंद कर देंगे और इकोनॉमिक स्लो डाउन आ जाएगा इस पॉइंट ऑफ टाइम पर, लोग जॉबलेस होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और फिर धीरे धीरे जब रिकवरी आएगी फिर चीज़ों के रेट धीरे धीरे बढ़ना शुरू होंगे। ये होती है आपकी इकोनॉमिक साइकिल। आप इसको पढ़िएगा, अपन पढ़ेंगे इसको पूरा अच्छे से नोट्स में, ठीक है। फिर होती है मेरी कमोडिटी साइकिल। कमोडिटी साइकिल का मतलब क्या होता है, कमोडिटी साइकिल है ना जनरली इकोनॉमी साइकिल को फॉलो करती है, बट नॉट ऑलवेज, जरूरी नहीं है, डिपेंड करता है कौन सी कमोडिटी में। तो जब इकोनॉमी एक्सपैंड हो रही है तब चीज़ों के दाम बढ़ते जाएंगे, बढ़ेंगे चीज़ों के दाम, चीज़ों के दाम बढ़ेंगे मतलब क्योंकि लोगों की जब जेब में पैसा है ना तो इन्फ्लेशन भी तो बढ़ेगा ना। जब लोगों की जेब में पैसा है तो ये आपने मॉनेटरी पॉलिसी वाला वीडियो अगर आप देख के आए हो तो इसको समझने में कोई दिक्कत ही नहीं जाएगी आपको, ठीक है। जब प्रोडक्शन, जब कमोडिटी बढ़ेगी, कमोडिटी का प्राइस बढ़ेगा तो उसमें मार्जिन ज़्यादा होंगे। अच्छे दिनों के दौरान की बात कर रहा हूँ मैं, कमोडिटी महंगे दाम में बिकेगी, मार्जिन ज़्यादा होंगे, प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, बहुत सारे लोग इस बिजनेस में घुस जाएंगे तो वो भी प्रोडक्शन करना शुरू कर देंगे, समझ रहे हो आप। जब वो भी प्रोडक्शन करना शुरू कर देंगे, जब वो भी प्रोडक्शन करना शुरू कर देंगे तो क्या होगा, चीज़ें बहुत ज़्यादा अवेलेबल हो जाएंगी और प्राइस फिर से गिरना शुरू हो जाएगा। ये कमोडिटी का साइकिल है, ये बहुत बड़ा भ्रम जाल है जो चलता रहेगा। आप जब मेरे लेक्चर के साथ नोट्स को पढ़ोगे ना तो आपको बिल्कुल चीज़ें बैलेंस हो जाएंगी, ठीक है, इस बात की मेरी गारंटी है, बिल्कुल चीज़ें एकदम परफेक्टली बैलेंस हो जाएंगी आप, ठीक है। इन्वेंट्री साइकिल क्या होती है थोड़ा ध्यान से समझना, अगर आपने समझ लिया तो चमक जाएगा आपको तुरंत, ठीक है। ये शॉर्ट टर्म की साइकिल है। क्या होता है ना, कई बार सप्लायर्स या मैन्युफैक्चरर्स इन्वेंट्री के साथ या तो कुछ चेंज करते हैं या कुछ एडजस्टमेंट कर देते हैं। जैसे क्या होता है, जो मैन्युफैक्चरर है उसको सेल्स दिखानी है तो उसने क्या करा, अपने डिस्ट्रीब्यूटर के यहाँ जबरदस्ती माल ज़्यादा भेज दिया, इसको बोला जाता है चैनल स्टफिंग।
समझ रहे हो आप? मैंने इसके ऊपर बहुत अच्छा पोस्ट बना के डाला था, मामा अर्थ के ऊपर एक्विजिशन लगे थे। आप गूगल सर्च करना मामा अर्थ चैनल स्टफिंग आईपीओ या channel stuffing Mamaearth IPO. Business Standard एक ही न्यूज़पेपर था जिसने वो कवर किया था, ठीक है। चैनल स्टफिंग का मतलब समझ गए? जैसे मान लो मेरे, मैं ये बॉटल बनाने वाला हूँ, अब मेरे को तो सेल दिखानी है मेरी कंपनी में, तो मैंने क्या करा, एक साथ इकट्ठी बहुत सारी बॉटलें मार्च के महीने में मेरे डिस्ट्रीब्यूटर्स के यहाँ भेज दी, तो मेरे खाते से तो बाहर हो गई, तो मेरी, मेरी बुक्स में तो सेल हो गई, लेकिन क्या ये कस्टमर्स ने खरीदी? नहीं, अभी भी ये पाइपलाइन में, चैनल में, चैनल में मैंने दूसरी जगह उसको ठूस दिया है, ठीक है। तो इन्वेंट्री साइकिल जो होते हैं ना, वो इस तरह से डिसरप्ट करे जा सकते हैं बहुत आसानी से। इन्वेंट्री के लेवल्स कम या ज़्यादा होने होते हैं क्योंकि उनके प्राइस के कारण, और vice versa inventory cycles price को इफेक्ट करती है, ठीक है। जो सीजनल ट्रेंड है वो हाईली प्रिडिक्टेबल है। सीजनल ट्रेंड हाईली प्रिडिक्टेबल मतलब वरुण बेवरेजेस लिमिटेड, वो कंपनी जो पेप्सी बनाती है, समझना, वो कंपनी वरुण बेवरेजेस लिमिटेड जो पेप्सी बनाती है, क्या April मई जून टॉप सीजन रहता होगा क्या? और अक्टूबर नवंबर दिसंबर एकदम ठंडा सीजन निकलता होगा? प्रिडिक्टेबल है ना, कोल्ड ड्रिंक ठंड में कम बिकेंगी, गर्मी में ज़्यादा बिकेंगे, ठीक है। तो कोई भी सीजनल ट्रेंड है that is highly highly predictable, okay. Similarly monsoon अगर अच्छा होगा तो बाय डिफॉल्ट है कि जो एग्रीकल्चर रिलेटेड स्टॉक्स हैं वो अच्छा परफॉर्म करेंगे। Again a seasonal trend over here, predictable, ठीक है। सोर्सेस क्या है मैक्रो इकोनॉमिक एनालिसिस करने के? देखिए वैसे तो सिंपल सी बात है, NISM ने आपको ये चार पांच सोर्सेज दिए हैं कि गवर्नमेंट वेबसाइट चले जाओ, SBI, RBI की वेबसाइट है, इकोनॉमिक रिपोर्ट्स हैं, इकोनॉमिक सर्वे है। इकोनॉमिक सर्वे क्या होता है पता है? इकोनॉमिक सर्वे एक पूरा पुलिंदा डॉक्यूमेंट होता है 400 पेज का, जो आरबीआई प्रेजेंट करता है पार्लियामेंट के सामने कि हमने पूरे साल के दौरान क्या-क्या करा, ठीक है। वो इकोनॉमिक सर्वे होता है। बजट होता है अगले साल का, सर्वे होता है पिछले साल का, ठीक है। ये दो रिसोर्सेज मैं आपको मेरी तरफ से दे रहा हूँ। Number one is trading economics, please इसको ध्यान से एक बार डीप डाइव करना, इसमें इंडिया लिख के इतना डेटा अवेलेबल है इंडिया के इकोनॉमी के बारे में जिसकी कोई हद नहीं। और ये तो खजाना है मैक्रो ट्रेंड्स, जो कहीं नहीं मिलेगा वो मैक्रो ट्रेंड पे मिल जाएगा आपको, इस बात की मेरी आपको गारंटी है, ठीक है। चलिए अच्छा, अब अपन क्या करते हैं, फटाफट अपन Notes में आते हैं और Notes आगे बढ़ते हैं, Notes को लेके थोड़ा सा। चलिए इधर देखिए, international trade, exchange rate, trade deficit, it refers to the total trade of the country with another country. Balance of payment show the transaction of country with rest of the world, divided into two account, current account, capital account, import, export, FDI, FII. बात हो गई थी अपनी। जब इंपोर्ट ज़्यादा है और एक्सपोर्ट कम है तो उसको करंट अकाउंट डेफिसिट बोलेंगे, जब इंपोर्ट कम है एक्सपोर्ट ज़्यादा है तो उसको करंट अकाउंट सरप्लस बोलेंगे, ठीक है।
ये जो दोनों करंट अकाउंट और, अ, कैपिटल अकाउंट, अ, करंट डेफिसिट और सरप्लस है, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट डेफिसिट और सरप्लस है, ये दोनों, ये दोनों मिला के बैलेंस ऑफ पेमेंट बनता है, ये भी अपन ने पढ़ा था, ठीक है, आज ही अभी पढ़ा ये तो नालायक हो, ठीक है। अगर करंट अकाउंट में डेफिसिट है, समझना करंट अकाउंट में डेफिसिट का मतलब क्या है कि मेरे पास इंपोर्ट मेरा ज़्यादा है और एक्सपोर्ट मेरा कम है, तो मेरे पास डॉलर की कमी है, मेरे को डॉलर में पे करना पड़ रहा है, मेरे पास डॉलर आ नहीं रहे, तो हमको क्या चाहिए, हमको एटलीस्ट कैपिटल अकाउंट में सरप्लस होना चाहिए, ठीक है, या फिर हमें, या फिर हमारी फॉरेन करेंसी चली जाएगी, या तो कहीं और से पैसा आ जाए, या फिर जो हमारे पास पड़ा हुआ पैसा है वो रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। Exchange rate refers to the value of one unit of currency with respect to other currencies, वो एक्सचेंज रेट होता है। Globalisation, ability of individual और firm to produce and sell anywhere in the world, positives negatives क्या है ये हमने पढ़े थे, better resource allocation, integration, beneficial, ये सब हाई कंपटीशन, डिपेंडेंसी प्रॉब्लम वगैरह वगैरह, ठीक है। फिर role of economy analysis and fundamental analysis. देखो भाई, फंडामेंटल फोकस करता है कि बिजनेस कैसा ग्रो करेगा या ग्रो नहीं करेगा। इकोनॉमिक एनालिसिस क्या करेगा, जो फैक्टर्स हैं एनवायर-, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के, उनको समझता है कि उनका इम्पैक्ट क्या है बिजनेस के ऊपर, ठीक है। फिर ट्रेंड की बात करी तो ट्रेंड में अपन ने तीन तरह के ट्रेंड मेजरली देखे। Secular trend which is a long term trend, ये लॉन्ग टर्म ट्रेंड है जो लॉन्ग टर्म चेंज अकर होता है इकोनॉमी के अंदर। This could be due to technology, culture, demography, consumer preference, like for example digitisation, chat GPT का एग्जाम्पल लिया था। फिर होता है साइक्लिकल ट्रेंड जो टेम्पररी बेसिस पे ट्रेंड होते हैं, real estate, cement, infrastructure, steel, ठीक है। फिर होते हैं सीजनल ट्रेंड जो प्रिडिक्टेबल है, Varun beverages limited, Titan, Varun beverages गर्मी में बिकेगा, टाइटन दिवाली के टाइम पर चलता हुआ स्टॉक है, जब उनका धंधा ज़्यादा होगा तब, ठीक है। साइक्लिकल ट्रेंड में अपन आते हैं तो तीन तरह की साइकिल्स हैं, इकोनॉमिक साइकिल है, कमोडिटी साइकिल है और इन्वेंट्री साइकिल है। इकोनॉमी साइकिल है मतलब इकोनॉमी साइकिल के चार फेज। सबसे पहले एक्सपेंशन, जहां पर कंजम्पशन इंक्रीज होगा, ठीक है, लोगों के पास इनकम ज़्यादा होगी, इंटरेस्ट रेट कम होगा क्योंकि इजी अवेलेबल मनी है और हाई डिमांड हो गए प्रोडक्ट्स के, ठीक है। फिर जब स्लो डाउन आएगा मार्केट के अंदर तब प्राइसेस बढ़ चुके होंगे, इंटरेस्ट रेट धीरे धीरे बढ़ रहे होंगे, कंजम्पशन धीरे धीरे कम हो रहा होगा, धीरे धीरे कम होगा, कैपिट कैपेसिटी यूटिलाइजेशन धीरे धीरे कम होता हुआ दिख रहा होगा। जब रिसेशन आएगा इस टाइम पर कैपेसिटी यूटिलाइजेशन बहुत कम हो चुका होगा, डिमांड ही नहीं है, क्या करेंगे बना के, ठीक है। और इसके कारण क्या होगा, लोग, लोगों के ले ऑफ होंगे और ज़्यादा लोग नौकरी से निकलेंगे और ज़्यादा परचेजिंग पावर कम होगी, उनके हाथ में और कम पैसा आएगा, ये रिसेशन है, ठीक है। जब रिकवरी है तो रिकवरी क्या है, जब चीज़ें वापस थोड़ी धीरे स्टार्ट हो जाएंगी, जब प्राइजेस कंट्रोल होंगे, लोगों के हाथ में पैसा आ जाएगा, बोलते हैं रूरल, रूरल स्पेंडिंग ज़रूरी है। ये इकोनॉमिक एनालिसिस जो अपन ने समझा, ठीक है। कमोडिटी एनालिसिस मतलब, कमोडिटी एनालिसिस मतलब यूजुअली कमोडिटी जो होती है वो इकोनॉमिक साइकिल्स ही फॉलो करती है। इसका मतलब ये है कि जब एक्सपेंशन होगा तब कमोडिटी के प्राइस बढ़ जाएंगे और जब रिसेशन होगा तब कमोडिटी के प्राइस कम हो जाएंगे, ठीक है। कुछ कमोडिटी कई कई बार कमोडिटी साइकिल्स इंडिपेंडेंटली भी बिहेव करती हैं, ठीक है। तो जब कमोडिटी के प्राइस बढ़ेंगे तो प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी, समझ लो प्राइस बढ़ेंगे, हाई मार्जिन है, प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी, धमाधम बढ़ाए जाओ। एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद बहुत ज़्यादा सप्लायर्स हो जाएंगे जिनकी कैपेसिटी बढ़ चुकी होगी। उससे क्या होगा, सप्लाई मार्केट में बढ़ जाएगा। जब मार्केट में सप्लाई बढ़ जाएगा तो price of the commodity will eventually come down और ये साइकिल चलती रहेगी, ठीक है। सेम वैसे ही मैंने इन्वेंट्री साइकिल का बताया कि शॉर्ट टर्म होती है और शॉर्ट टर्म साइकिल्स होती है। ये कब होती है, जब आप चेंज या एडजस्टमेंट करते हो इन्वेंट्री लेवल में बाय सप्लायर्स और कस्टमर्स। ये प्राइस फ्लक्चुएशन कॉज कर सकता है, इसके कारण प्राइस फ्लक्चुएशन हो सकता है, ठीक है। और डिमांड और सप्लाई अंडरस्टैंड करने में मदद करता है, ठीक है। सीजनल ट्रेंड हाईली प्रेडिक्टेबल है, एग्रीकल्चर कंट्रीब्यूशन इन जीडीपी, यहाँ तो वरुण बेवरेजेस लिमिटेड और वो सब चीज़ें अपन पूरा आराम से समझ सकते हैं, ठीक है। क्या क्या रिसोर्सेज है, गवर्नमेंट वेबसाइट, ये सब रिसोर्सेज मैंने आपको बताए, वही सारे रिसोर्सेज हैं, ठीक है यार। मन लगा के पढ़ो, ये जो लेक्चर है ना इसको एक बार देखना है एक बार देखो, दो बार देखना है दो बार देखो, but this lecture is alone not sufficient. आपको इसके साथ वर्कबुक पढ़नी चाहिए, पूरे ये नोट्स अच्छे से पढ़ने चाहिए और नीचे जो Question Bank दिया है वो Question Bank भी आपको अटेम्प्ट करना चाहिए, ठीक है। मेरा आपके लिए आज का इतना ही काम था। आप मुझे ये बात बताओ कि आपको ये सेशंस कैसे लग रहे हैं, कमेंट में लिख के बताना और लाइक करना इस वीडियो को। This is Parth Verma signing off, bye bye.